अस्सलाम वालेकुम my dear viewers, welcome back to my channel. अभी हमने जो है एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करनी है और वो क्या है, वो है how to gain experience. Experience किसको कहते हैं? experience कहते हैं तजर्बे को। tajurba कैसे आता है, experience इंसान को कैसे आता है? जैसे जैसे आप ग्रो करते चले जाते हो, सबसे पहले तो इंसान छोटा सा इंडिविजुअल होता है और फिर उसके बाद बेबी फॉर्म में, फिर उसके बाद थोड़ा सा बड़ा होता है और फिर उस चीज़ों को ऑब्ज़र्व करना स्टार्ट करता है। तो इस तरह से जैसे जैसे आप बड़े होते चले जाते हो ना, तो आपकी लाइफ में डिफरेंट सिचुएशंस आती चली जाती हैं और उन सिचुएशंस को डील करते करते आपके डिफरेंट तरीक़ों से और दूसरों को ऑब्ज़र्व करते करते आपके पास एक हैवी experience आ जाता है। और फिर डिफरेंट चीज़ों को आप डिफरेंट तरीक़ों से हैंडल करने की जब कोशिश करते हो ना, तो वो आपका experience बनता चला जाता है। और बहुत ही ज़्यादा यूनिक जो आपको चीज़ बनाती है वो आपका experience ही है। ऑल्दो लाइफ जो है वो सबकी एक जैसी है, सारे सांस लेते हैं, खाते पीते हैं, बट सिचुएशन सबके लिए डिफरेंट है और उनको डील करने का तरीका भी हर इंसान का डिफरेंट हो सकता है। और बिल्कुल ऐसा ही है कि जब इंसान डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को करता चला जाता है और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें उसके सामने आती चली जाती हैं, तो फिर उसका experience बन जाता है और फिर वो इस काबिल हो जाता है कि वो दूसरों के लिए एक गाइडलाइन प्रूव हो सके। और अब हम क्या करें, कैसे experience को गेन करें? अच्छा जी, क्या बेड पे पड़े पड़े कोई experience आ सकता है आपको? बिल्कुल भी नहीं आ सकता। क्या घर में जो रहते हैं सिर्फ उनको experience आ सकता है? हाँ बिल्कुल, थोड़ा बहुत experience हो सकता है, क्योंकि घर में कोई अकेला थोड़ी रहता है, कोई ना कोई साथ में तो होता ही है, फैमिली होती है, तो उनके बिहेवियर को आप जज कर सकते हो, उनके रहने सहने को आप ऑब्ज़र्व कर सकते हो, उससे भी आपको जो है वो experience होता है किसी दूसरे पर्सन के बारे में, उसकी आदत ये हैं, उसकी जो है वो ये हैबिट्स हैं, सारा कुछ ना वो घर में ही, ठीक है। और लेकिन अगर आपको चाहिए कि आप इस दुनिया को जो है वो देखो कि इसमें किस तरह से डील करना है हमने लोगों को, कैसे हमने experience जो है वो लेना है, तो फिर उसके लिए आप क्या करोगे? आप जो है वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई करोगे, डिफरेंट डिफरेंट काम करने की कोशिश करोगे। वो क्या कहते हैं ना, खाली दिमाग शैतान का घर होता है और फिर उसमें जो है वो शैतानी सोचें ही आती हैं, फिर वो शैतानी काम ही होते हैं इंसान से, चाहे वो करना भी ना चाहे तब भी। तो इंसान क्या करे, इंसान जो है वो अपने आप को यूज़फुल एक्टिविटीज़ में बिज़ी कर ले और ख़ासतौर पे उन एक्टिविटीज़ में जिसमें उसका दिल लगता है। और दिल तो तभी लगता है जब आपको किसी काम में इंटरेस्ट हो। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि आपको सिर्फ बेड पे लेटे रहना ही पसंद हो और आप जो हैं वो कोई काम ना करना चाहते हो। करना तो चाहते हैं, सब करना चाहते हैं, क्योंकि इस तरह से पड़े पड़े इंसान यूज़लेस ही हो जाता है और उसका ना तो दिमाग किसी काम का रहेगा और ना तो है जो उसकी बॉडी।
सो, आपको क्या करना चाहिए? कोई ना कोई एक्टिविटी देख लेनी चाहिए, स्टडी स्टार्ट कर लेनी चाहिए, या कोई और काम, कोई और एक्टिविटी आर्ट्स का है वो कर लेना चाहिए, उससे भी जो है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। फिर इसके बाद और क्या और क्या कर सकते हैं आप लोग? अच्छा जी, experience की बात हम कर रहे थे तो इससे भी आपको डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों का experience पता चला जाएगा कि हाँ ये चीज़ जो है वो इस तरह से होती है। और अगर इंटरेस्ट होगा तो फिर आप एक चीज़ को दस तरीक़ों से भी करोगे और वो चीज़ें जो है फिर इस तरह से आप क्या करोगे कि एक काम को करने के आप दस तरीके इन्वेंट कर लोगे। इससे अच्छी बात क्या हो सकती है? और फिर experience आपका चाइल्डहुड से स्टार्ट हो जाता है। जैसे ही आप होश संभालते हो ना, थोड़ा बहुत चीज़ों को ऑब्जर्व करने लग जाते हो, उनको आप बचपन में अप्लाई भी करते हो थोड़ा बहुत, तो वो वहाँ से जो है वो बचपन का experience स्टार्ट होता है। फिर उसके बाद फिर आप लोग जो है वो स्कूल लाइफ में जाते हो, कॉलेज लाइफ में जाते हो, फिर वहाँ पे जाके आप थोड़े से सोशल होना शुरू हो जाते हो, थोड़े से फ्रेंड्स बनते हैं आपके, और फिर आप जो है वो गैदरिंग करना स्टार्ट करते हो, लोगों के साथ कम्युनिकेशन जो है वो आपकी स्टार्ट होती है, आपको थोड़ा बहुत बात करना आ जाता है। फिर आपकी जो है यही स्किल्स आपकी और इन्हेंस हो जाती हैं। इस तरह से आपका जो है वो experience बढ़ता चला जाता है। बचपन में खेलने कूदने का, खुद को एक्टिव रखने का, थोड़ा सा बड़े हो जाओ तो स्कूल में कम्युनिकेशन का, फ्रेंड्स बनाने का, फिर उसके बाद जैसे कॉलेज लाइफ, यूनिवर्सिटी लाइफ में जाओगे तो फिर क्या होगा, आप और ज़्यादा जो है वो आ, हो जाओगे सोशल कम्युनिकेशन स्किल और बेहतर होती है। और अगर तो अच्छे दोस्त हैं तो अच्छी आपकी जो है वो बनती है सोसाइटी, अगर तो नहीं आपको बुरे मशवरे देने वाले हैं सारे तो फिर आप का जो है वो बुरा ही experience बनता है। ज़ाहिर है जो कि ना तो आपके लिए अच्छा होता है ना ही आपकी सोसाइटी के लिए अच्छा होता है। फिर उसके बाद आप क्या करते हो, थर्ड स्टेज पे फिर आप प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हो। Experience की थर्ड स्टेज पे आप प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हो, जहाँ पे आपकी शादी होती है। फिर आप लोग जो है वो एक प्रैक्टिकल लाइफ में देखते हो जाके किस तरह से चीज़ों को हैंडल किया जाता है, लोगों लोग कैसे बिहेव करते हैं और लोग ऐसा करते क्यों हैं, उसको कैसे डील किया जाए, ये सारा कुछ। ओके और फिर जो है वो आप एक तरह से मेच्योरिटी की तरफ चले जाते हो, फिर समझ बूझ आ जाती है इंसान में, और फिर जो है वो एक कह लो कि आप एक बड़े स्टेज पे थोड़ा सा चले जाते हो experience के, जहाँ पे आपको जो आपसे बड़े हैं उस फील्ड में, चाहे वो शादी की हो, चाहे कोई भी फील्ड है जिसमें भी आपका इंटरेस्ट है, डॉक्टर की हो या कोई भी और फील्ड हो जिसमें भी आपको इंटरेस्ट था, जहाँ भी आप पहुँचना चाहते थे, तो फिर वहाँ पे भी आपको दूसरे भी गाइड कर रहे होते हैं जो उस फील्ड में सीनियर हैं, और वो भी जो है वो आपको बहुत अच्छा गाइड कर रहे होते हैं और ऑल्दो उनके अपने एक्सपीरियंसेस होते हैं तो हो सकता है कि आप उन एक्सपीरियंसेस से सीख लें, उनको बेशक फॉलो ना करें, क्योंकि आपकी जो है पर्सनैलिटी या आपके जो सिनेरियो हैं, हो सकता है उस टाइम पे जो है वो सिनेरियोज़ अलहदा थे, उनके हम, हमसे जो बड़े हैं, उनके एक्सपीरियंसेस अलहदा थे। क्योंकि जैसे जैसे एडवांसमेंट होती गई है और जब हम छोटे थे या हमसे भी जब हमारे पेरेंट्स छोटे थे छोटे थे तब तो लाइट भी नहीं होती थी, इतनी ज़्यादा जो है वो मशीनरी भी नहीं होती थी और इस्त्री वगैरह ये सारे चीज़ें इतनी ज़्यादा कॉमन नहीं थी। वो उनके एक्सपीरियंसेस अलहदा हैं, ओके? तो हमारे एक्सपीरियंसेस अलहदा हैं, हमारी तरह, हमारी दफ़ा में तो बहुत ज़्यादा जो है वो फैसिलिटीज़ हैं, स्कूल भी पास होते हैं, लड़कियाँ पढ़ सकती हैं, लोगों का माइंड सेट जो है वो इतना नैरो नहीं है न्यू जनरेशन का। तो ये जो है वो एक कह लो कि सोच का फ़र्क जो है वो आ जाता है, बस यही है। और अगर कोई आप आपसे कोई बड़ा आपसे अपना experience शेयर करता भी है तो उसको सुन लें, और दो सुनने में क्या जाता है। बाकी तो आ, आप थोड़ा बहुत अगर कुछ सीखने लायक भी है तो वो भी सीख लिया, ताकि हमें भी जो है वो थोड़ी बहुत समझ बूझ आ जाए। तो ऐसा होता है, बिल्कुल होता है। वो हम हम जो है वो अपनी लाइफ के डिफरेंट स्टेजेस पे डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में डिफरेंट डिफरेंट एक्सपीरियंसेस गेन करते चले जाते हैं, तो इसमें तो ऐसी कोई बात नहीं है। और बिल्कुल डिस्कस भी करनी चाहिए चीज़ें दूसरों के साथ। कोई आप अगर सेंसिबल तरीके से अपनी सिचुएशंस को हैंडल कर लेते हो तो आपको वैसे ही सारे experience समझेंगे और आपसे जो है वो दूसरे जो है वो गाइडलाइन भी लेंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि experience जो है ना वो आपका, इसके बेनिफिट क्या है? experience का बेनिफिट ये है कि आपको दूसरों से यूनिक करता है और आपका जो experience होता है वो आपके लिए डिसीजंस को इजी बनाता है। सही। इसी तरह से जो काउंसलर्स होते हैं ना, जैसा कि स्टडी के लिए जो है वो अगर आपने किस फील्ड में जाना है और आप आगे जाके कौन सी चीज़ आपके लिए बेस्ट बेस्ट है, कौन सा फील्ड आपके लिए बेस्ट है, वो आप उससे जाके गाइडलाइन लेते हो। फिर उसके बाद अगर कोई आप कि आप अगर डॉक्टर है कोई, तो फिर कोई भी किसी को इशू है, हर तरह का डॉक्टर है, हर हर बीमारी का, हर हर आपके पार्ट्स का, बॉडी पार्ट्स का, तो आप उनसे जो है वो रिलेटेड person से जाके रिलेटेड जो है वो गाइडलाइन लेते हो, ठीक है ना। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि लॉयर से जाके आप दांत का मसला डिस्कस करने लग जाए, क्योंकि उसके पास वो इन्फॉर्मेशन ही नहीं है। तो जिसके पास इन्फॉर्मेशन होती है आप उससे जाके जो है वो, या जिसके पास experience होता है उस पर्टिकुलर चीज़ का, वही आपको बेहतर गाइड कर सकता है। और ऐसा ही होता है।
और बिल्कुल आप कि जैसे जैसे आपका experience होता चला जाता है, आप और ज़्यादा यूनिक होते चले जाते हो और फिर आपका जो experience होता है आपके डिसीजंस को ईजी बना देता है और दूसरों के लिए आपका जो experience वो एक गाइडलाइन के तौर पे भी एक्ट कर सकता है। सही। और अब होता क्या है कि आपको experience आपका होता चला जाता है, आप ना भी चाहो तो तब भी जो है वो लाइफ में कोई ना कोई सिचुएशन ऐसी आती चली जाती है और आप उसको फेस करते चले जाते हो, डिफरेंट तरीक़ों से हैंडल करते चले जाते हो और अल्टीमेटली आप एक experience person बन जाते हो। लेकिन शर्त यह है कि आपने डिफरेंट चीज़ें ट्राई करनी है और ट्राई करने से क्या होगा, या तो आप पास हो जाओगे या फेल। तो पास होने से आपको पता चल जाएगा कि अच्छा ऐसे करने से काम अच्छा हो जाता है और ऐसे करने से अगर फ़ेल तो ऐसे करने से काम अच्छा नहीं होता और फिर आप और ज़्यादा कोशिश करोगे और ज़्यादा तरीके ढूंढोगे कामयाब होने के और फिर जो है वो आप लोग और ज़्यादा आपको तरीके पता चल जाएंगे, अच्छा इन इन चीज़ों से ये काम अच्छा नहीं होता, लेकिन तीसरा तरीका मैंने फ़ॉलो किया, चौथा तरीका मैंने फ़ॉलो किया तो वो जो है वो काम मेरा अच्छा हो गया। तो ये experience ही हम कहेंगे ना, तो experience आपको जो है वो यूनिक बनाता है। I hope कि आपको टॉपिक अच्छा लगा है और आप बता सकते हैं कि आपका experience कैसा है। और अगर मैं बताऊं कि मेरा experience अभी तक का कैसा है स्टूडेंट लाइफ में, और स्टूडेंट लाइफ में भी बहुत अच्छा था, बचपन में भी बहुत अच्छा था, मैं बहुत खेल कूद किया करती थी इस फ्रेंड्स के साथ। और अगर देखा जाए तो स्टूडेंट लाइफ में भी अच्छा था क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा स्कूल चेंज किए और I think मैंने फिफ्थ के बाद स्कूल चेंज किया, फिर उसके बाद एट्थ के बाद भी स्कूल चेंज किया, फिर उसके बाद मैट्रिक के बाद भी स्कूल चेंज किया और फिर उसके बाद काफ़ी स्कूल्स मैंने चेंज किए। और फिर उसके बाद जब कॉलेज आया, फिर उसके बाद कॉलेज भी फिर बाद में गवर्नमेंट कॉलेज में चले गई, वो भी बहुत अच्छे एक्सपीरियंसेस थे और काफ़ी फ्रेंड्स सर्कल बने, पार्टीज़ हुई, इंजॉय हुआ बहुत। तो बिल्कुल बहुत कुछ सीखा भी, बहुत कुछ जाना भी और इसी से बहुत सारा जो है वो experience भी इकट्ठा कर लिया और अभी तक जो है वो लर्निंग प्रोसेस जारी है। और कुछ आप भी शेयर करें कि आपके कैसे एक्सपीरियंसेस हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।